आप नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है जेके और आप देख रहे है टेक्निकल बोली दोस्तों आज मैं आपके लेकर आया हूँ एक प्रोफेशनल लाइटिंग सेटप जिया दोस्तों ये लाइटिंग सेटप है जो मैंने दिल्ली की चान्दी चोग मार्केट से लिया है ये तो वीडियो को देता एक प्रोफेशनल लूप जिया दो करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग और देखते हैं क्या खास है इस लाइटिंग सेट अप में तो आए शुरू करते हैं दोस्तों कुछ इस तरह का है यह लाइटिंग स्टेंड जैसा कि आप देख सकते हैं डिजी टैक क करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं इसको ओपन यहां से खोलेते हैं इसको यह इसका कुछ इस तरह का स्टेंड हो जाता है कुछ इस तरह की हाइट मैं इसके देखने को मिलती है दोस्तों यह कितना ओपर ही जाता है हाइट काफी जादा है दोस्तों इसकी करीब पूरा ओपन होने के बाद ही साथ सै आठ फूट तक हो जाता है लंबा हो जाता है दोस्तों इसके साथ मैंने लिया है उपर लगने वाला होल्डर का सेट वो भी ट्विन होल्डर सेटप है करीब 400 रुपेगा वो मुझे मिला था दिली की चांदी चोग मार्किट से और 400 रुपेगा ही ये स्टेंड मुझे मिला था तो आईए देखते हैं क्या है वो दूश्री चीज ज़ोस्तों कुछ इस तरह काहने लाइटिंग होल्डर है मैं आपको उपन करके दिखा देता हूं कैसा है तो कुछ इस तरह का दिखता है होल्डर का स्टेंड इसको कर लेते हैं इस तरह से इस पे माउंट इसकी direction को भी हम उपर नीचे कर सकते हैं इसके angle को change कर सकते हैं दोस्तो इसके साथ मैंने लिए हैं ये दो holder के socket जो की convert हो जाते हैं नॉर्मल वाला जो हमारा बलब आता है वो इस मासानी से fit हो जाते हैं तो fit कर लेते हैं इनको भी दोस्तों कि और चाहर चाहर हो, इसको कर देते हैं कि यहां, प्लग उन जिया राइध के साथ ही मैं ने लिया यह जो वाइड कर अंब्रेला जो आप ордनार देखा होगा जो फोटोग्राफिक करते हैं वीडिोग्राफिक करते है वो अपने लाइटी के आगे ये अम्रेला वाइट अम्रेला लगा लेते हैं जिसे के एक हार्ष लाइट चो पड़ती है फेस के उपर वो सोफ्ट हो जाती है ये भी मैंने 50 रूपीज का चांदे चोकी ही मार्किट से ले लिया दोस्तो कुछ इस तरह से इस होल के अंदर ये लग जाता है असानी से फिट और इसको लगाते हैं से पहरे लगा लेते हैं इसमें LED बल्प जिहां दोस्तों ये बल्प में इसमें लगा देता हूं और ये अंब्रेला भी इसमें फिट कर देता हूँ अब मैं करता हूँ इसको ओन तो देखा तो तो आपने कितना प्रोफेशनल लुक ये दे रहा है प्रोफेशनल लाइट एक पड़ती है अभी मैं आपको कैमरे के सामने इसको रखके दिखा रहा हूँ इसलिए शायद आपको पता नहीं चल रहा होगा लेकिन जब मैं इसको अपने कैमरे के पीछे लगाता हूँ ये साइड में लगाता हूँ तो एक अच्छा लुक देता है वीडियो क्वालिटी काफी अच्छी हो जाती है इससे वैसे तो मैं लेने गया था रिंग लाइट लेकिन काफी महंगी मुझे वो पढ़ रही थी करीब 4000 रुपे की एक रिंग लाइट मुझे पढ़ रही थी इसलिए मैंने ये लाइटनिंग सेटप को चूज किया अब ही मैं एक वीडू की क्वालिटी काफी अच्छी हैगी मैं सेंपल के लिए एक सेटप ले आया था अब मैं थी दूसरा सैटप भी लेकर आपँ जिससे आप देखो की आने वाली वीडियो में मेरी वीडежд की क्वालिटी काफी बेटर होगी lighting काफी अच्छी मुझे मिलेगी और मुझे ये काफी अच्छा और सस्ता lighting setup लगा तो आप बताईए comment के माध्यम से आपको ये lighting setup कैसा लगा क्या 1000 रुपी की range में ये lighting setup फिट बैठता है या नहीं, तो ऐसे की कुछ काम की video मा आपके लिए लाता रहूँगा, तब तक के लिए बने रही मेरे साथ तो देखते रही टेक्निकल बोली, जैहिन दोस्तो